Hello students, welcome to Sumaya English Primary School Standard 7th subject Hindi आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नमबर 6 पृत्वी से लेके अगनी तक इस चैप्टर में हम लोगों को कुछ इन्फरमेशन दी गई है रॉकेट के बारे में तो सबसे पहले तो हम लोग देख लेते कि इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ना क्या है जिसी कि आपको पता है डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम एपीजे अब्दुलकलाम कौन थे वो हमारे स्टेट के पहले राश्ट्रपती मतलब हो रह चुके है डॉक्टर अब्दुलकलाम जी ने अगनी प्रक्षेपन में आने वाली कठिनाई और विद्ञान के अथक प्रडिश्रम के बारे में बता है इस चैप्टर में उन लोगों ने जो हमारे सैंटीस थे और जो हमारा जो रॉकेट लॉंच हुआ था अगनी उसमें जो जो प्रॉब्लम्स आई थे और क्या कटिनाई थी उसको उन लोगों ने सैंटीस लोगों को उन्होंने कैसे हल्प किया उसके बारे में यहाँ पर उन्होंने बताया है सबसे पहले हम लोग चैप्टर रीड करेंगे उसके बाद में आपको एक्स्प्लेइन करूंगी बाला सोर में अंतरिम परिक्षन का पूरा काम होने में अभी भी कम से कम एक साल की देरी थी हमने पृत्वी के प्रक्षेपन के लिए श्री हरी कोटा अंतरिक शेत्र में विशेश सुविदाय स्तापीत की इन में से एक लॉंच पैड, ब्लैक हाउस, नियंतरन उपकरन तथा चलित दूरमिति केंद्र शामिल थे बाला सोर में अंतरिम परिक्षन के लिए अंतरिम परिक्षन क्या होता है अंतरिम परिक्षन यानि एक्जामिनिशन के लिए उन लोगों को कम से कम एक साल का और टाइम लगने वाला था हमने पृत्वी के प्रक्षेपन के लिए पृत्वी यानि हमारा जो अर्थ होता है उसके प्रक्षेपन यानि लॉंच के लिए श्री हरी कोटा अंतरिक्ष केंद्र में अंतरिक्ष केंद्र यानि क्या होता है, स्पेस सेंटर जो होता है, उसमें विशे सुविधाय स्तापित की थी, सुविधाय यानि फैसिलिटी वहाँ पर बहुत सारी अविलेबल थी, इन में से एक लॉंच पैड, ब्लाक हाउस, नियंतरन उपकरन, तता चलित दूर मित्र, मि एक सैटेलाइट को पृत्वी करके नाम दिया गया है, उसको 25 फरवरी 1988, 1988 को सुबह 11 बच के 23 मिनिट पर छोड़ा गया, यह देश के रॉकेट विध्यान के इतिहास में एक युगांतरी घटना थी, यह देश के रॉकेट विध्यान, यानि रॉकेट सैंस में एक युगां घटी थी, निर्देशित मिसाईलों के शेत्र में एक आत्म निर्भर देश के रूप में पृत्वी के उद्भव ने संसार के सभी विकिसीत देशों को विचलित कर दिया था, निर्देशित मिसाईलों के शेत्र में, यानि निर्देशित मिसाईलों का एक शेत्र यानि एक चो सेंटर होता है में एक आत्म निर्भर देश आत्म निर्भर यानि सेल्फ डिपेंडेट देश के रूप में भारत को क्या किया था विचलित कर दिया था समर्तशिल नागरिक अंतरिक्ष उद्यक और व्यवर्थ मिसाइल आधारित सुरक्षा प्रणालियों ने भारत को चुनिन्दा राष्ट्र के समुव में पहुचा दिया था लेकिन क्या एक प्रुत्वी की परियाप्त होगा क्या पाच चार पाच मिसाइल प्रणालियों का एक स्वदेशी विकास हमें परियाप्त रूप से ताकतवर बना पाएगा उसी समय अगनी को एक टेकनोलोजी प्रणालियों का स्वदेशी विकास हमें परियाप्त रूप से ताकतवर बना पाएगा क्या उसी समय अगनी को एक टेकनोलोजी प्रणालियों के रूप में विकसित कया गया था अगनी एक टेकनोलोजी है जिन साइंटिस लोगों ने इसको क्या किया था निर्मान किया था यानि इसको बनाया था देश के भीतर उपलब्द समस्त संसादनों को दाव पर लगा कर यही एक उत्तर था अगनी टीम में 500 से अधिक वैध्यानिक थे अगनी जो टीम थी यानि जो प्रोजेक्ट अगनी था उसमें कम से कम 500 से जादा वैध्यानिक यानि साइंटिस शामिल थे और इन विशाल प्रक्षेपनों में अनेक संगटनों का नेटवर्ग बनाया गा था और इस विशाल प्रक्षेपन में प्रक्षेपन क्या होता है प्रक्षेपन यानि लांच में इस विशाल लांच में यह अगनी जो एक उन लोगों का प्रोजेक्ट था इसके अंदर 500 से जादा scientist शामिल थे और इस launch को बनाने के लिए अलग-अलग संगटनों का एक network बनाया गया था संगटना यानि एक अलग-अलग points होते जो मतलब अलग-अलग जुड़े होते जिसी कि अभी हमें कोई भी चीज या डिश बनानी रहते तो उसमें अलग-अलग ingredients हमें add करने रहते हैं वैसे ही यहाँ पर एक अलग-अलग संगटनाई होती है उन सब network को एक साथ में बनाया गया था अगनी का प्रक्षेपन 20 एप्रिल 1989 को निर्धारित किया गया था अगनी का प्रक्षेपन प्रक्षेपन यानि जो लॉंच था अगनी जो प्रोजेक्ट था उसका लॉंच जो था वो 20 एप्रिल 1989 यानि 1989 को निर्धारित किया गया था निर्धारित यानि उस दिन उन लोगो अभ्यास होने वाला था अंतरिक्ष प्रक्षेपन यान के विवपरित मिसाइल प्रक्षेपन में व्यापक स्तर पर सुरक्षा संबंधी खत्रे शामिल थे वहाँ पर मतलब जैसे अभी रॉकेट वगेरा इतने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स लॉंच करने हैं तो उसको गणाने भी time लगता उसमें बहुत सारी problems भी आती तो वैसे ही इसमें भी कुछ खत्रे शामिल थे प्रक्षेपन की पूर्वा तयारी की सारी गतिवी दिया तया कारेक्रम के अनुसार पूरी हो गई थी प्रक्षेपन की प्रक्षेपन की पूर्वा तयारी यानि लॉंच की पूर्व तयारी परी जो उन लोगों को जाता पहले से ही प्रिपेर करना की सारी गतिवी दिया तया कारेक्रम के अनुसार पूरी हो गई थी जिस समय हम टी 14 सेकेंड पर थे कंपीटर ने संके दिया कि उपकर्णों में से कोई एक थीक से काम नहीं कर रहा है जिस समय हम T 14 सेकंड पर थे, कम्प्यूटर ने क्या संकेत दिया, संकेत यानि हिंट दिया कि कुछ उपकरने ठीक से काम नहीं कर रही है, इसे तुरंट सुधार लिया जाए, इसे फोरं क्या करना चीए, सुधार लेना चीए, ठीक कर लेना चीए, इस बीच निचली रेंच के केंद्र ने hold के लिलिए क्या, और इस बीच में जैसे की launch उने वाला था, जो machines वただ ये उसको सुधार करना ता, तो इसे लिए नीचली रेंच केंद्र ने hold के लिए क्या hold कहा यानि रुखने के लिए कहा अगले कुछ सेकंड में जगा जगा hold की जरुरत पड़ गई हमें प्रक्षेपन स्टगित करना पड़ा और अगले कुछ सेकंड में मैं जैसे की बताए कि वो लोग जो प्रजेक्ट्स वगेरा बनाते हैं उसको वो लोग टेस्ट वगेरा भी करते हैं तो उसके लिए उन लोगों को जगा जगा पे hold की जरुरत पड़ी और उसके बाद में वो कुछ उपकरनों में काम भी निकल आया था उसको सुधार करना था इसलिए उन लोगों को अपना एक experience हमारे साथ में share कर रहे हैं कि जब उनके scientists लोग मतलब अपनी कठीनाईयों से और परिशानियों से जूज रहे थे तो उन्होंने उनसे क्या बाते की कैसे उन लोगों ने इस अगनी को मतलब इस जो प्रोजेक्ट था उनका जो अगनी करके एक प्रोजेक्ट था हालत में बैट गए थे मैंने SLV-3 के अपने अनुभाव को उनके साथ में बाटा अभी जैसे कि डॉक्टर एबीचे कला हमारे एक पूरवर राश्ट्रपती भी रह चुके और उन्होंने हमारा इंडिया का फर्स रॉकेट लॉंच किया था तो उनके लिए ये नई बात नह जैसे वो लोग उदास्ग हो गए थे तो डॉक्टर अब्दुलकलाम ने उनका SLV-3 के अनुभाव को उनके साथ में बाटा मेरा प्रक्षेपन यान तो गिर कर समुद्र में खो गया था लेकिन उसकी वापसी सफलता के साथ हुई उन्होंने कहा कि उनका जो प्रक्षेपन जान था वो समुद्र के अंदर गिर गया था लेकिन उसकी वापसी सफलता के साथ हुई आपके मिसाईल अभी तक आपके सामने है आपका जो मिसाईल है यानि जो अगनी प्रोजेक्ट जो है वो आपके सामने है वास्तव में आपने कुछ भी ऐसा नहीं खोया है जिसके जि निकाल दया इस वीवरन अभी इस वीवरन का मतलब क्या होता है वीवरन यानि इस description जैसे के उन्होंने अपना experience बताया तो इसके साथ में उन लोगों को वीवरन मिला और उसके बाद में वो लोग जो मायूसी और शोक की हालत में बैठे थे उससे वो लोग बाहर आए और सारी की सारी टीम उपप्रणालियों की जाच और उन्हें ठीक करने में करने के काम में फिर से जुट गया और जो लोग निराश होकर बैठ गय थे वो वापिस से अपना जो उपप्रणालिया वगेरा जो मशीन्स वगेरा खराब हुचु की थी या सही से चल नहीं रहे थी वाप अगले दस दिन और रात चले विस्तृत्व विसलेशन विस्तृत्व विसलेशन यानि एनलाइसिस उन लोगों ने मतलब जो उसके उपर जाच की उस मिसाइलों को ठीक किया उसमें जो उपकरने जो काम नहीं कर रहे थे चल नहीं रहे थे उसमें दिन रात मेहनत करके उनको सही कर दिया वज्ञानिकों ने मिसाइल को एक माई 1989 यानि 1990 1989 को तयार कर लिया लेकिन स्वचलित कम्प्यूटर जाच अवधी के दौरान टी 10 सेकंड पर होल्ड का संकेत देने लगा लेकिन स्वचलित कम्प्यूटर की जाच अवधी के दौरान टी 10 सेकंड पर होल्ड का संकेत यानि होल्ड कहने लगया प्रक्षेपन फिर एक बार स्तगित करना पड़ा जो उनका प्रक्षेपन था जो उनको लॉंच करना था अगनी प्रजेक्ट वो वापिस से एक बार पोस्पोन हो चुका था रॉकेट विद्यान के शेत्र में इस तरह की चीज़े बहुत आम है रॉकेट विद्यान यानि रॉकेट साइंस के जो शेत्र होता है जो केंद्र होता है उसमें ये सब चीज़े बहुत आम होती है और अकसर अन्य देशों में भी होती रहती है सबी देश लोग जो परिवार के 2000 से भी अधिक सदस्यों को संबोधित किया। मैंने DRDLRCI यानि एक शौट फॉर्म होता है। उन लोग जो भी प्रोजेक्स पे काम करते हैं उसका ये सब शौट फॉर्म होता है। उसमें 2000 से भी जादा लोग शामिल थे उनको संबोधित किया। बहुत मुश्किल से ही कभी किसी प्रयोक्षाला या R&D संस्तान को देश में पहली बार अगनी जैसी प्रणाली विकिसित करने का अउसर मिलता है। उन्होंने कहा कि बहुत मुश्किल से किसी प्रयोक्षाला को या तो R&D संस्तान को प्रयोक्षाला यानि डेबरेटरी और ज यह महान अवसर हमें दिया गया और यह opportunity किसे मिली है हम इंडिया वालों को हम भारतवासियों को मिली है स्वभाविक रूप से बड़े अवसर अपने साथ बराबर की चुनोतिया लेकर आते जितना बड़ा हमारा काम होता है उसके साथ में उतनी सारी प्रॉब्लम्स और चुनोतिया भी हमारे साथ में आती है देश को हमसे सफलता से कम कुछ भी पाने का अधिकार ने देश को हमसे सरिफ क्या चीए सफलता चाहिए और कुछ भी नहीं चीए आईए सफलता को लक्ष बनाए उन्होंने सब को क्या कहा कि आईए हम हमारी सफलता को हमारा क्या बनाते है लक्ष बनाते हमारा गोल बनाते अपना संबोधन लगपक खत्म कर चुका था कि मैंने लोगों को कहते हुए पाया मैं आपसे वादा करता हूँ महीने के खत्म होने के पहले ही अगनी का काम्याभी से प्रक्षेपन करने के बाद हम यहाँ वापस मिलेंगे कुछ लोगों ने आपस में क्या किया वादा किया कि एक महीने के मतलब एक महीना खत्म होने से पहले हम लोग क्या करेंगे अगनी जो प्रजेक्ट हमारा है उसको कंप्लीट करेंगे और उसकी काम्याभी का काम्याभ होने के बाद ही कि हम यहाँ पर वापस मिलेंगे यह किसी आश्चरिय से कम नहीं था कि कैसे सेक्डों करमचारियों ने लगातार काम करके प्रणाली की तयारी का काम स्विकार्यता परिक्षनों सहीत केवल दस दिन में पूरा कर डाला यह किसी आश्चरिय से कम नहीं था मतलब यह एक चौका देने वाली बात थी कि सभी कर्मचारियों ने जितने भी साइंटिस वहाँ पर काम कर रहे तो उन्होंने स्रिफ दस दिन में पूरा काम कर डाला अब बाधाय पर पैदा करने की बारी विपरित मौसम की थी जितना भी अगनी प्रोजेक्स से रिलेटर्ड जो भी काम था मशीन बाधे जैसे की रॉकेत वगैरा लॉन्च करना होता है तो इसके लिए प्रपर मौसम की भी देखरीं करने प्रती कि मौसम सही है या नहीं वर्ना वो लॉंच ने और कभी-कभी जो सही रिजल्ट हम लोगों को चाहिए वो नहीं मिलता मौसम संबंधी आकड़े रुक-रुक कर आने लगे और 10 मिनिट के राल में उनकी बाडसी आ गई प्रक्षेपन 22 मई 1989 के रोज निर्धारी निर्धारीत कर आ गया फिर प्रक्षेपन वापिस से पोस्पोन करके 22 मही 1989 को किया गया यहाँ पौर्निमा की राती पौर्निमा यहीं पूनम की राती जौर के कारण लहरे किनारों से टक्रा कर और अधिक शोर मरा रही थी जो आर के कारण लहरे जो है वो आपस में टकरा रही थी और बहुत जादा शोर कर रही थी क्या हम अगनी के प्रक्षेपन में कल सफल होंगे यह सवाल हमारे दिमागों में सबसे उपर था लेकिन हम में से कोई भी उस सुन्दर रात के जादू को खंडित नहीं करना चाता था सबको यही टेंशन ता कि कल जो उनका अगनी प्रक्षेपन का जो लॉंच है वो सफल होगा या नहीं होगा यही टेंशन में और खामोशी में सब लोग बैटे थे एक लंबी खामोशी तोड़ते हुए आखिरकार रक्षा मंतरी महोदय ने मुझसे पूछा कि कल जब तुम लोग अगनी के प्रक्षेपन में काम्याब हो जाओगे तो तुम उसका जशन मनाने के लिए मुझसे क्या उपवार यानि क्या गिफ्ट चाहोगे यह एक मामूली सा सवाल था लेकिन मैं ततकाल इसका कोई भी जवाब नहीं सोच पाया यह मतलब मामूली सा सवाल था लेकिन उसका अब्दुलकलाम जी के पास ततकाल यानि फौरण वो कोई भी आंसर उसका नहीं दे सकते थे मैं क्या चाहता था, क्या था जो मेरे पास नहीं था, कौन सी चीज मुझे और खुशी दे सकती है उनके मन में सवाल उठने लगे कि मुझे क्या चाहिए, ऐसी कौन सी चीज जो मेरे पास नहीं है और ऐसी कौन सी चीज है जो मुझे और जादा खुशी दे सकती है और तब मुझे जवाब मिल गया और ये सब चीज़े सोचने के बाद उनको जवाब मिल गया और उन्होंने कहा हमें RCI में लगाने के लिए एक लाग पौदों की जरूरत है उन्होंने क्या कहा कि हमें RCI एक संस्ता है वहाँ पर हमें एक लाग पौदों लगाने की जरूरत है मैंने कहा अगले दिन सुबह 7 बच कर 10 मिनिट पर अगनी मिसाइल प्रजवलित हो पिटी हो उठी अगले दिन सुबह 7 बच कर 10 मिनिट पर 7 बच कर 10 मिनिट पर उन लोगों ने कौनसे दिन 22 मई 1989 1989 को सुबह 7 बच कर 10 मिनिट पर अगनी मिसाइल जो थी अगनी जो मिसाल यानि जो रॉकेट था वो प्रजवलित यानि उसमें आग लग गई थी यहाँ प्रजवलित वही आग लग गई लाउंच हो गया हम उनके कार्य केंद्रों पर पांच साल की कड़ी महनत के बाद लॉंच पैड पर आये थे पांच साल की कड़ी महनत के बाद उन लोगों ने अगनी को अगनी जो उनका प्रोजेक्ट जो मिसाल था उसको क्या किया था लॉंच पैड पर लाया था पिछले पाच हफतों में गड़बडियों की एक शुरूंखला की अगनी परिक्षा से गुजर रहे थे पिछले पाच हफते से जो अगनी गड़बडियों के यानि जो प्राब्लम्स वगेरा हो रही थी उसकी श्रुंकला यानि उसकी सीरीज से वो लोग गुजर रहे थे लेकिन अता हमने यहाँ करके दिया लेकिन लास्ट में क्या हुआ वो लोग सफल रहे उन लोगों ने अगनी जो मिसाइल थी उसको लांच किया और उसमें सफलता पाई यहाँ मेरे जीवन के महानतम शणों में से एक था उसने सभीकी थकान को पल में धो डाला था सालों की महनत का क्या शांदार नतीजा मिला इसी प्रकारे हमारा जो यह चैप्टर है पृत्वी से लेके अगनी तक इसका explanation यही पर end होता है Thank you